दोस्तों, क्या आपके घुटनों में gap की समस्या है या आपके घुटनों का ग्रीस खत्म हो गया है या आपके jodon में, घुटनों में या शरीर में कहीं भी दर्द रहता है? तो दोस्तों, आज की इस वीडियो को आप ध्यान से देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको गुड़ के साथ एक ऐसी चीज के सेवन की विधि के बारे में बताएंगे। यदि आप इसका सेवन हमारे द्वारा बताई गई विधि से करेंगे तो घुटनों की ग्रीस तेजी से बनने लगेगी और चाहे आपका घुटनों का दर्द कितना भी पुराने से पुराना हो दोस्तों, वो भी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा और इस नुस्खे का असर भी आपको पहले ही दिन से दिखाई देगा। इतना चमत्कारी और इतना कारगर नुस्खा है ये। सबसे पहले हमें ये जानना जरूरी है कि हमें jodon के, घुटनों के दर्द की समस्या क्यों होती है, हमारे घुटनों में ग्रीस की समस्या हमें क्यों आती है। दोस्तों, इन सब का जो सबसे बड़ा पहला रीजन होता है वो तो होता है हमारी उम्र। जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ने लगती है तो ये समस्याएं आम बात हैं। यदि आपकी भी उम्र 60-65 साल से अधिक है तो ये समस्याएं आम बात हैं। लेकिन यदि आपको यही समस्याएं 30 या 35 साल की उम्र में, 20 या 25 साल की उम्र में दिखाई दें तो आप इनको बिल्कुल हल्के में मत लीजिए। तो इनका रीजन दूसरा हो सकता है, या तो आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो, या आपके शरीर में विटामिन डी और विटामिन ई की कमी हो, या विटामिन सी की कमी हो, या दोस्तों आप जंक फूड का अधिक सेवन करते हो, या फिर आप खाना अनियमित समय पर खाते हो, या फिर आप खाना अधिक मात्रा में खाते हो, या आपका वेट बहुत अधिक हो। इन सब कारणों से ये समस्याएं आती हैं, या आपको घुटनों पर किसी तरह की चोट लग गई हो, इन सब के कारण ये समस्याएं आती हैं। और यदि इन सब में से किसी भी कारण से आपको ये समस्याएं हैं तो आज के जो नुस्खे हम आपको बताएंगे उनके सेवन से आपकी यह समस्याएं बिल्कुल दूर हो जाएंगी। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको वॉकिंग जरूर करनी चाहिए। आप वॉकिंग को अपनी डेली लाइफ में डाल लीजिए, क्योंकि इससे jodon का दर्द या घुटनों का दर्द होने की समस्याएं 50% तक कम हो जाती हैं और 50% असर आएगा हमारे इन नुस्खों का। तो सबसे पहले यदि आपको ये समस्याएं हैं तब आपको वालनट को, अखरोट को अपने जीवन में शामिल कर लेना चाहिए। आपको 4 से 5 गिरी अखरोट की हर रोज खानी चाहिए और जो अखरोट आपको लेने हैं दोस्तों वो सेल वाले लेने हैं, अखरोट की गिरी नहीं लेनी है मार्केट से, सेल वाले अखरोट लेने हैं, क्योंकि जो ये अखरोट की गिरी होती है जब ये लंबे समय तक पड़ी रहती है तो इसके अंदर से तेल सूख जाता है और आजकल मार्केट में धोखाधड़ी भी बहुत है, तेल निकले हुए अखरोट की गिरी भी आती है, उसको लेने से आपको कोई फायदा नहीं होता। इसलिए आपको सेल वाले अखरोट ही लेने हैं और अखरोट को सेवन करने का भी एक तरीका है। आपने दोस्तों अखरोट की तीन से चार गिरी लेकर रात भर के लिए पानी में भिगो कर रखा रहने देना है और सुबह खाली पेट उन भीगे हुए अखरोट के दानों को आपने चबा चबा कर खाना है। ये हो गया इसका बेस्ट तरीका। अब जानते हैं दूसरे नुस्खे के बारे में। दोस्तों यदि आपको घुटनों में gap की समस्या है या लुब्रिकेशन की समस्या है, तब आप हर सिंगार का काढ़ा जरूर पीजिए, पारिजात का काढ़ा जरूर पीजिए। वो बनाना कैसे है, आपने क्या करना है, हर सिंगार के चार से पांच पत्तों को पानी में उबाल लेना है और उनका सेवन करना है, या आप उनकी लुगदी बनाकर उनको खाकर ऊपर से वो हल्का आपको कड़वा लगेगा, पर आपकी घुटनों के दर्द या घुटनों की लुब्रिकेशन की समस्या के लिए बहुत अधिक कारगर है। दोस्तों आपने हर सिंगार के पत्तों के काढ़े का या उसकी लुगदी का सेवन करना है। अब आती है तीसरी बात, आपने कोकोनट वाटर का सेवन जरूर करना है। जब भी आपको पॉसिबल हो तो आप कोकोनट वाटर का सेवन कीजिए। इससे आपको जीवन में कभी भी घुटनों में ग्रीस की समस्या नहीं आएगी, कैल्शियम की कमी नहीं होगी। अब जानते हैं उस नुस्खे के बारे में कि आपने गुड़ के साथ कौन सी चीज खानी है जो आपको और भी अधिक चमत्कारी फायदे देगी। दोस्तों आपने गुड़ के साथ में सेवन करने हैं तिल का। आप तिल को हल्का सा सेक कर गुड़ के साथ सेवन कीजिए, या आप तिल गुड़ के लड्डू बनाकर एक लड्डू का हर रोज सेवन कीजिए। दोस्तों इससे जो फायदा आपको मिलेगा ना, वो कोई भी नुस्खा नहीं दे सकता। ये कैल्शियम की कमी को दूर करेगा, आपके टिश्यूज की रिपेयर करेगा, घुटनों में ग्रीस की समस्या का इलाज करेगा, gap को खत्म करेगा, जोड़ों घुटनों के दर्द का इससे कारगर कोई इलाज नहीं हो सकता। या तो आप गुड़ के साथ ऐसे ही एक चम्मच तिलों को हल्का सेक कर उसको ऊपर तिल को खा लें और ऊपर से गुड़ चबा लें, या आप तिल गुड़ के लड्डू खाएंगे तो और भी अधिक फायदा मिलेगा। तो दोस्तों आप भी गुड़ के साथ तिल का सेवन कीजिए और अपने शरीर को निरोगी बनाइए और अपने शरीर की इस कैल्शियम की कमी का इलाज कीजिए, घुटनों में ग्रीस की समस्या का इलाज कीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।